तो देखिए दोस्तों, आज के दिन में हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है और ये भी एक पार्ट ऑफ गेम है, तो इसको आप समझिए। देखिए स्टॉप लॉसेस अपने आप को फ्लेक्सिबल होना बहुत ज़रूरी है इस मार्केट में, नहीं तो आपको बहुत प्रॉब्लम होगी। ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि रेंज बाउंड मार्केट है और यहाँ पे देखिए हमने एक बाइंग का ट्रेड इनिशिएट किया था, बट क्या हुआ कि यहाँ पे ऊपर तो गया, थोड़ा सा ऊपर गया, अगर जिसने प्रॉफिट बुक किया होगा अच्छी बात है, नहीं किया होगा तो एक स्टॉप लॉस यहाँ पे बना है। तो इसको देखिए यहाँ पे एग्जिट करने के बाद हमारा क्या स्ट्रेटेजी था, स्ट्रेटेजी सेकंड तुरंत काम आ गया, क्योंकि इसके बाद हमें ऑप्शन सेलिंग करना था। तो दिन भर ऑप्शन सेलिंग हुई और देखिए पूरा एक डाउन trending खास मूव तो नहीं रहा, लेकिन कोई मतलब पुट अगर बाय करते तो इसमें कम प्रॉफिट और ऑप्शन सेल करने में ज़्यादा प्रॉफिट होता है इस प्रकार के मार्केट में, क्योंकि इसमें आप बड़े ट्रेंड को आराम से पकड़ सकते हैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ। तो इसी प्रकार का स्ट्रक्चर ऑलमोस्ट banknifty में भी है। अब इसका हम व्यू समझते हैं कि अब आने वाले दिनों में क्या व्यू होगा। तो इसके लिए मैं आपको डेली और आवरली चार्ट में दिखा रहा हूँ। तो निफ्टी का डेली चार्ट अगर आप देखेंगे तो देखिए ये जो रेंज मैंने आपके साथ ये ड्रॉ करके रखा है, ऊपर की तरफ देखिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन ऊपर का बन चुका है, जो लाइन है। और नीचे में अगर आप देखेंगे, अगर आप इस चीज़ को अच्छी तरह से देखेंगे तो एक देखिए नीचे की तरफ एक डाउन trending move के बाद यहाँ पे देखिए cup एंड हैंडल इन्वर्स वाला जो होता है वो बन रहा है। तो ये थोड़ा सा बेरिश सिग्नल है। तो अगर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन होता है तो फिर हमें एक 400-500 पॉइंट का शार्प फॉल नीचे की तरफ भी देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन देखिए इस प्रकार का मार्केट में यहाँ पे देखिए रेंज बाउंड मार्केट में रेंज का जिधर ब्रेकआउट हो उधर भी ट्रेड करने की कोशिश करना चाहिए। तो अगर लाइव मार्केट में इस प्रकार से ये अगर देखिए, अगर इस लाइन को दोनों को आप ध्यान में रखिए, इसका आवरली चार्ट में आपको दिखा रहा हूँ तो ज़्यादा सही आपको समझ में आएगा। ये जो लाइन है ना काफ़ी स्ट्रॉन्ग लाइन है, जिधर का भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा तो तेज़ मूवमेंट होगा, ब्रेकडाउन पे बहुत तेज़ मूवमेंट होगा। क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या हुआ है कि मार्केट यहाँ पे बार बार इस लेवल को अटेम्प्ट कर रहा है और इसको तोड़ने की कोशिश कर रहा है। तो जब इस प्रकार से रेंज बनाता है, उस प्रकार से जब टूटता है तो ये देखिए एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न भी दिखाई दे रहा है। तो ये एक सेलिंग का पैटर्न है। अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होता है तो फिर ये बाइंग में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि देखिए आज पहले के टाइम में ये सेलिंग वाला पैटर्न था, लेकिन अभी के टाइम में ये सेलिंग वाला पैटर्न केवल नहीं रह गया है। अभी ऊपर का भी ब्रेकआउट हो जाता है तो अच्छा मूवमेंट मिलता है। तो जिधर का भी ब्रेकआउट होगा, हम ब्रेकआउट के जो रूल्स है उसके अकॉर्डिंग फॉलो करेंगे। अभी हमारे पास इसमें कोई ट्रेड नहीं करना चाहिए, क्योंकि अब रेंज के एकदम निचले सिरे में आ गया है, मतलब लास्ट वाले छोर में, तो यहाँ से ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के चांस अगले एक दो दिन में ज़रूर होंगे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इसके अलावा देखिए एक स्टॉक हमने आपके साथ डिस्कस किया था, अगर उसकी मैं बात करूं डीवी स्लैब, तो इसके अलावा देखिए banknifty का भी थोड़ा सा देख लीजिए। banknifty में देखिए सेम टाइप का banknifty में भी पैटर्न है और एक ट्रेंड लाइन का दोनों तरफ सपोर्ट और रेजिस्टेंस है और उसके बीच में ही आ चुका है। तो अब देखिए रेंज का काफ़ी नीचे आ चुका है, तो यहाँ पे आप सपोर्ट पे बाय और रेजिस्टेंस पे सेल करने में भी प्रॉब्लम होगी, तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच करेंगे और जैसे ही ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा तो ट्रेड बनेगा, अच्छा ट्रेड बनेगा। और इसमें ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का जो फॉर्मूला बताया है उसको फॉलो करेंगे तो बड़ा मूवमेंट मिलने के चांसेस हैं। इसके अलावा अगर मैं डीवी स्लैब का चार्ट देखूं, डीवी स्लैब का चार्ट मैंने आपके साथ शेयर किया था, आज के दिन में डीवी स्लैब में ट्रेड भी है मैंने आपके साथ शेयर किया था। तो डीवी स्लैब का ट्रेड देखिए, देखिए मार्केट नीचे की तरफ है, लेकिन इसमें देखिए पैटर्न आवरली चार्ट में कितना अच्छा बना हुआ है और उसी के अकॉर्डिंग देखिए ऊपर की तरफ ये मूवमेंट भी आया हुआ है। तो पैटर्न अगर बन रहा है तो उसका टारगेट आता है, उसको आपको समझने की ज़रूरत होती है।